हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Accountancy की video के लिए मैं आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ। कई दिनों से हम बिज़नेस स्टडी कर रहे थे क्योंकि बिज़नेस स्टडी का अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ, तो मैंने सोचा कि जो स्टूडेंट्स इस साल ट्वेल्थ में हैं उनकी भी कुछ हेल्प हो जाए और जो इस साल आए हैं ट्वेल्थ में उनको भी स्टडी मटेरियल मिल जाए। बट आज फिर मैं अपनी Accountancy की क्लास के साथ आपके सामने हूँ। हमारा टॉपिक जो चल रहा था वो आप जानते हैं, अकाउंटिंग में बेसिक Partnership Fundamental चल रहे थे, तो उसकी इंडिविजुअली टॉपिक हम कर चुके थे। हमने Profit & Loss Appropriation Account भी बना लिया था, पर उस Profit & Loss Appropriation Account के, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपको मैं बता दूँ कि ये सिक्स marks का कम से कम हमारे बोर्ड में आता है, तो इसलिए इसको, इसके ऊपर कंसंट्रेशन करना, इस पर ध्यान देना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि आज फिर आपके सामने कुछ ऐसे क्वेश्चन लेके आऊँ जो अब तक बोर्ड में आए हैं, और अगर हम उनको कर लें और उनको अच्छी तरह से समझ लें तो एटलीस्ट हमारे छः marks तो 80 में से कंफर्म हो जाए। तो आज की video को आप अगर अंत तक बिल्कुल कंसंट्रेशन के साथ देखेंगे तो ये मैं आपको श्योर करता हूँ कि आपके सिक्स marks कंफर्म हो जाएंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस पे लेते हैं, जो हमारा बेसिक काम है आज का, उसको शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें Profit & Loss Appropriation के। मेरे ये ज़्यादातर क्वेश्चन बोर्ड एग्ज़ाम से ही लिए हुए हैं, तो आप इन पे विशेष स्ट्रेस देकर समझने की कोशिश कीजिए। अगर ये आपको समझ में आ गए तो गारंटीड है कि आपके छः नंबर तो मिल ही जाएंगे। तो क्वेश्चन पहला जो आपके सामने है वो है Suresh and Ramesh were partner in a firm sharing profit in the ratio five is to two three their fix capital on first April 2010 were Suresh की 80,000 एंड रमेश की 1 lakh. They agreed to allow interest on capital at the rate of 12% per annum. Partnership deed कहती है कि हमें 12% इंटरेस्ट देना है। साथ ही साथ ये भी है कि इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज भी करना है, कितनी रेट से, 15% पर एनम से। The firm earned a profit before all above adjustment of rupees 14,040 for the year ended 31st March 2011. The drawing of Suresh and Ramesh during the year were 6,000 and 10,000, क्योंकि ड्राइंग पर इंटरेस्ट है तो ड्राइंग का मेंशन करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, सो दैट हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की कैलकुलेशन कर सकें। सो योर कैलकुलेशन क्लियरली, जब ये वर्ड लिखे हों तो स्टूडेंट्स आप ये समझिए कि आपको वर्किंग नोट क्लियरली बनाना है सो दैट उसके जो marks हैं वो भी आपको मिल पाए। तो मैं आपको यहाँ पर साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि आपको पेपर में क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना है, किसके marks होते हैं। तो video को देखते रहिए। Prepare Profit & Loss Appropriation Account for the year Uh, for, uh, Profit and Loss Appropriation account for of Suresh and Ramesh, the interest on capital will be allowed even if the firm incur a loss. तो यहाँ उसने हमें कहा है कि अगर फर्म को लॉस भी हो जाए तो भी आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है। इस लाइन से ही आप ये समझिए कि इस क्वेश्चन में लॉस हो रहा होगा, इसीलिए उन्होंने लिखा है कि नॉर्मली हो, ऐसा ही होता है। तो चलिए शुरू करते हैं कि कैसे इसमें हम क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे। देखिए, क्योंकि उन्होंने बोला हमें Profit & Loss Appropriation Account बनाने को है तो हम वो बनाएँगे, शुरुआत हम उसी से करते हैं। ठीक है, सबसे पहले जो हमें दिख रहा है कि उन्होंने कहा है कि 12% आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज कीजिए, तो हम सबसे पहले उसी को देखेंगे। नेट प्रॉफिट डाल दिया शुरुआत में, जो ये फोर्टीन थाउजेंड फोर्टी, फोर्टी रुपीज़ का नेट प्रॉफिट था, इसको हमने यहाँ पर प्लेस कर दिया Profit & Loss Account की, Appropriation Account की क्रेडिट साइड में। शुरुआत क्योंकि मैं बोल रहा हूँ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल से होगी, तो आपको पता है कि 80,000 जो है वो किसकी कैपिटल है, सुरेश की। तो 12% उस पर क्या देना है हमें, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना निकला, 9600। ऐसे ही रमेश की 1 लाख है तो उस पर भी 12% निकाला तो कितना निकला, 12,000। इसको हम Profit & Loss Appropriation Account में शो कर देंगे, ये हमने शो कर दिया। अब जो हमारा रह गया वो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के लिए आपको ये याद करना है कि जो मैंने आपको 4 केसेस बताए थे उसमें इसमें से कौन सा केस लगता है। तो अगर आप इस क्वेश्चन को स्टडी करेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें जो ड्राइंग्स हैं उनकी डेट मेंशन नहीं है, तो उस केस में हमारे पास पहले दो केसेस बचते हैं। एक, जब जो rate of interest on drawing है उसके पीछे पर एनम लिखा है या नहीं लिखा है, तो हमारे क्वेश्चन में तो लिखा हुआ है। तो जब पर एनम लिखा हो और ड्राइंग की डेट मेंशन ना हो तो हमें 6 मंथ का इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग पे करना होता है। तो ये आपको याद रखना है। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की कैलकुलेशन देख लीजिए। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लगाएँगे, सुरेश की जो ड्राइंग थी 6000 थी, 15% की रेट ऑफ इंटरेस्ट है, पर सिर्फ 6 महीने का लगेगा। तो 15% 6000 का 900 बैठता है, 6 मंथ का मतलब हाफ से उसको डिवाइड कर दो तो 450 का इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग सुरेश का बैठेगा। ऐसे ही अगर हम रमेश का निकालेंगे तो वो 750 निकलेगा। इस क्वेश्चन में बच्चे ज़्यादातर जो गलती करते हैं वो यही करते हैं कि वो क्या पढ़ते हैं, 15% है और ये इंटरेस्ट ड्राइंग दी हुई है, सीधा निकाल देते हैं। मैक्सिमम जो मैंने गलती देखी है कॉपी चेक करते हुए, वो गलती यही है कि वो पूरे साल का इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग दे देते हैं। बेटा आप बच्चों, आप सबको ये समझना है कि हम पूरे साल का इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं दे सकते, ठीक है, क्योंकि हमें नहीं पता कि वो कब निकली हैं। सो that हमें फिर सिक्स मंथ का इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग देना होता है। तो वो शो कर देते हैं हम, ये शो कर दिया। देखिए अब आप देखिए यहाँ पर अगर आप थोड़ा देख पा रहे हैं तो प्रॉफिट जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो है वो इक्कीस हज़ार छः सौ है और profit plus interest on drawing अगर जोड़ते हैं तो वो फिफ्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड फोर्टी बैठता है। तो इस क्वेश्चन में जो ये लाइन थी ये कंफर्म हो गई कि इसमें हमें लॉस हो रहा है। तो उस लॉस को हमें फाइंड आउट करना है। तो वो लॉस आपके सामने आ गया, इक्कीस हज़ार छः सौ हम टोटल करेंगे पहले, वही टोटल यहाँ आएगा और जब हम ये दोनों माइनस करेंगे उसमें से तो हमारे पास फिगर आ जाएगी छः हज़ार तीन सौ साठ। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको ये जो रेशो दी हुई है ये वाली, इस रेशो में आपको ये लॉस जो है डिवाइड करना है। तो जब आप इसको डिवाइड करोगे तो ये तीन हज़ार नौ सौ पचहत्तर फाइव बाई एट ऑफ किसका, इसका निकलेगा, और जो टू थ्री बाई एट है वो इतना निकलेगा, तो ये आप निकाल लोगे। इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन पूरा हो जाएगा। तो जो आपके लिए इसमें याद रखने वाली बात थी वो ये थी कि जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग दोगे वो सिक्स मंथ का दोगे, ठीक है। और दूसरा ये कि आपको पूरा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना पड़ेगा, क्योंकि बोला गया है क्वेश्चन में। अगर नहीं बोला होता तो फिर पंद्रह हज़ार दो सौ चालीस से ज़्यादा नहीं देते, फिर इन दोनों की रेशो निकलती और वो पंद्रह हज़ार दो सौ चालीस में डिवाइड हो जाते। पर अभी के क्वेश्चन में हम पूरा दे सकते हैं, क्वेश्चन में बोला गया है हमको। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 2016 में आया था, ठीक है। क्वेश्चन ये है कि पी और क्यू दो पार्टनर है, फाइव इस टू थ्री की इनकी रेशो है। एक अप्रैल 2019 को उन्होंने आर को एडमिट किया और उसको वन एट शेयर दिया। वन एट शेयर देने के बाद उसको ये भी गारंटी दी कि हाँ तुम्हें पिछहत्तर हज़ार का प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा। The new profit sharing ratio between P and Q will remain the same. Same का मतलब यही रहेगी। अभी आपको न्यू रेशो नहीं सिखाना, तो इसलिए आप सिर्फ ये याद रखिए कि अभी अभी इनकी रेशो कितनी है, फाइव इस टू थ्री, ठीक है। But they agree to bear any deficiency. ये देखो, जो मेरी इस video का जो मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो गारंटी है। तो ये क्वेश्चन गारंटी के ऊपर है। यहाँ पर गारंटी दी गई है पी और क्यू द्वारा आर को कि उसको पिछहत्तर हज़ार का प्रॉफिट मिलेगा, और अगर पिछहत्तर हज़ार में कुछ कमी पड़ती है उसके शेयर में तो वो दोनों पार्टनर पी और Q three is to T की टू की रेशो में डिवाइड कर लेंगे। तो वो डेफिशिएंसी ये दोनों थ्री इस टू टू की रेशो में आपस में बांट लेंगे। तो देखिए अब कंपनी का जो प्रॉफिट है वो फोर लाख है, ठीक है। तो क्वेश्चन को शुरू करते हैं।
क्वेश्चन को शुरू करने में सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि आर को कितना शेयर मिल रहा है। तो आप अगर देखोगे तो डिविजिबल प्रॉफिट अभी हमारे पास कितना है? फोर लाख ठीक है आर का शेयर कितना है? वन एट एम वन एट निकाल दो। तो देखो कितना निकल के आया। आपको पता चला कि उसको तो पिछहत्तर हज़ार का ही प्रॉफिट मिल रहा है। अब पिछहत्तर हज़ार के प्रॉफिट में आप ये बताइए कि हमें तो उसको कितना देना है? हमें तो उसको देना है सेवेंटी फाइव और यहाँ कितना निकल कर आ रहा है? पचास। तो आपको उसकी गारंटी तो पूरी करनी पड़ेगी। तो गारंटी पूरी करने के लिए हमें उसे कितना अमाउंट और देना पड़ेगा? प्रॉफिट का पच्चीस हज़ार। और वो पच्चीस हज़ार कौन देगा? पी एंड क्यू ये दोनों पार्टनर उसको वो देंगे। किस रेशो में देंगे? ये रही वो रेशो। तो ये उस डेफिशिएंसी को बियर करेंगे थ्री इस टू टी को, टू की रेशो में। तो वो डेफिशिएंसी है कितनी? देखिए आप, देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो है, ये सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड के आसपास है। तो इसको देखिए कैसे इन्होंने बियर किया। डिविजुअल प्रॉफिट अभी भी चार लाख ही था। पी का शेयर उसमें जो बनता है, क्योंकि चार लाख का उसकी रेशियो कितनी है, देखिए यहाँ पर कितनी दी हुई है, फाइव थ्री, तो उसका शेयर कितना हो गया, फाइव बाई एट। तो चार लाख का फाइव बाई एट निकाला, कितना निकला, दो लाख अठारह हज़ार सात सौ पचास। अब ये जो पच्चीस हज़ार की डेफिशिएंसी है, इसको वो थ्री टू की रेशो में बांटेंगे। तो थ्री की रेट टू की रेशो में थ्री बाय फाइव, देखो रेशो का टोटल होता है और जो उसका शेयर होता है वो ऊपर आता है। तो पच्चीस हज़ार ये वो डेफिशिएंसी है जो हम किसको दे रहे हैं, आर को, दोनों मिलकर। तो इसका तीन बटा पाँचवा हिस्सा कौन दे रहा है, आर. तो पंद्रह हज़ार की उसकी उस डेफिशिएंसी की गारंटी थी, तो वो उसके शेयर में से माइनस हो जाएगी। तो अब उसका प्रॉफिट कितना बचेगा, दो लाख तीन हज़ार सात सौ पचास। ठीक है, तो पहले हमने क्या किया, जितना प्रॉफिट था उस प्रॉफिट को उनकी जो रेशो है उसमें डिवाइड कर लिया। फाइव बाई एट में कितना आ गया, दो लाख अठारह हज़ार सात सौ पचास। उसमें से जो डेफिशिएंसी है उसको जिस रेशो में बोला गया है उस रेशो में डिवाइड कर देंगे। तो हम अब देखते हैं, हमने पी का शेयर देख लिया। अब हम देखते हैं कि आर के शेयर के साथ गारंटी का क्या इम्पैक्ट पड़ता है। तो आप जानते हैं कि क्यू का शेयर कैसे निकलेगा। क्यू का शेयर निकालने के लिए हमें क्यू का, देखो ये फोर लाख का प्रॉफिट है हमारा, उसका शेयर है थ्री और इसका टोटल एट, तो हमने थ्री बाई एट निकाल लिया। कितना निकला, one lakh thirty one thousand two hundred fifty. अब one lakh thirty one thousand two hundred fifty उसका शेयर था, पर क्योंकि आर को गारंटी दे रखी है तो वो डेफिशिएंसी को पूरा करना पड़ेगा। तो पच्चीस हज़ार की डेफिशिएंसी थी, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, उसका हमने क्या कर दिया, टू बाई फाइव कर दिया। तो क्योंकि टू बाई फाइव इसलिए किया क्योंकि आर क्यू कितना शेयर दे रहा है, सिर्फ टू दे रहा है और टोटल कितना है फाइव। तो दस हज़ार बैठा, वो दस हज़ार माइनस कर दिया।
तो आर का share of profit भी आ गया। तो यहाँ पर जो पहले हमें निकालना था वो जब ये गारंटी आती है तो अगर छोटा क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन जो है छोटा है, मतलब कि फोर marks का क्वेश्चन है। तो अब इस क्वेश्चन में आपको पहले ये देखना पड़ेगा कि गारंटी की ट्रीटमेंट कैसे की जाए। तो सबसे पहले इसीलिए हमने गारंटी की ट्रीटमेंट की। Profit and loss appropriation बनाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। नेट प्रॉफिट डालो सबसे पहले। नेट प्रॉफिट डालने के बाद जो ये अमाउंट आपने निकाले हैं ये शो कर दो, तो आपका profit and loss appropriation account बन गया। तो बेसिकली इसमें आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी क्या है, ये वर्किंग नोट। इसीलिए वर्किंग नोट की अपनी इम्पोर्टेंस होती है, उसको आपको प्रॉपर वे में बनाना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन पहला था जिसमें गारंटी थी और उस गारंटी को कैसे करा वो आपने देख ही लिया। जो रेशो दे रखी है उस रेशो में जिसको जितनी गारंटी दे रखी है उतनी देनी पड़ेगी। अब आगे चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पर। थर्ड क्वेश्चन भी 2012 में आया हुआ है। अनिल, सुनील और रविंदर तीन पार्टनर्स हैं। उन एक जनवरी 2019 को वो जो प्रॉफिट शेयर करते थे वो टू वन वन की रेशो में करते थे। It was provided in the partnership deed that Ravinder share of profit will not be less than seventy thousand. तो यहाँ भी आप देख रहे हैं कि गारंटी दी हुई है किसको, रविंदर को, और कितने की दे रखी है देखिए आपको वहाँ पर दिख रहा होगा कि उसको एटलीस्ट सेवेंटी थाउजेंड मिलेगा। ठीक है, तो गारंटी कितने अमाउंट की है, सेवेंटी की। किसको है, रविंदर को। The loss for the year ended, अब ये वो क्वेश्चन है जिसमें गारंटी है और गारंटी के होते हुए भी प्रॉफिट नहीं है फर्म के पास, क्या है, लॉस। ठीक है, तो अब इसमें आपके पास लॉस है और लॉस होने की वजह से आपको जो भी ट्रीटमेंट अब करनी पड़ेगी वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में करनी पड़ेगी। ठीक है, या कह सकते हैं अगर प्रोपेशन में भी कर रहे हैं तो आपके पास लॉस ही आएगा, प्रॉफिट नहीं आएगा। ठीक है, तो पहले से ही कितना लॉस है फर्म को, टू लाख का। ऊपर से हमने किसको गारंटी दे दी, रविंदर को। ठीक है, और ये एक चीज़ और इसमें आपके लिए सरप्राइजिंग होगा कि अनिल जो पार्टनर है उसने फर्म को लोन दे रखा है और उस लोन पर नाइन थाउजेंड का इंटरेस्ट निकलता है, वो भी फर्म ने अभी तक पे नहीं किया। तो इसका मतलब लॉस और बढ़ेगा, लॉस टू लाख से टू लाख नाइन थाउजेंड जाएगा। रीज़न उसका ये है कि अभी तक हमने इंटरेस्ट ऑन लोन भी पे नहीं किया। ठीक है, और उसके बाद रविंदर को गारंटी है, ये गारंटी भी लॉस में ऐड होगी। देखिए इसकी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट।
सबसे पहले गारंटी के क्वेश्चन में वर्किंग नोट ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए डिविजिबल लॉस है इस क्वेश्चन में, और वो ये बिफोर, देखिए हमने ये इसीलिए इसको आपको मार्क करके बताया है कि अनिल का इंटरेस्ट ऑन लोन देने से पहले लॉस। अब इसमें पहले ये जो अनिल का इंटरेस्ट ऑन लोन है वो ऐड किया जाएगा। ऐड करने के बाद जो मेरा टोटल डिविजिबल लॉस है वो टू थाउजेंड और टू लैख नाइन थाउजेंड आ जाएगा। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि जो लॉस है वो अभी कितना आ गया, टू लैख नाइन थाउजेंड। अब मुझे क्या करना है, अब जो गारंटी रविंदर को देनी है वो भी है कि रविंदर को ऑलरेडी गारंटी है, तो वो भी उसका जो उसका शेयर ऑफ प्रॉफिट है वो सेवेंटी थाउजेंड है, वो उस टू लैख नाइन थाउजेंड में ऐड हो जाएगा ये। ठीक है, तो टोटल जो अमाउंट उस फर्म को लॉस हो रहा है वो हो जाएगा two lakh seventy nine thousand. कैसे आया, टू लैख नाइन थाउजेंड में ये सेवेंटी थाउजेंड ऐड हो गया। ठीक है, तो अब नेट डिविजिबल लॉस कितना है, two lakh seventy nine thousand. ये हमें डिवाइड करना है किसमें, अनिल में और सुनील में। यही दो पार्टनर है फर्म के, तो अभी यही दो बचे हैं। रविंदर को तो गारंटी दे ही रखी है, उसको तो प्रॉफिट मिलना ही मिलना है। तो अभी ये किसको देना पड़ेगा, इन दोनों को लॉस देना पड़ेगा। इन दोनों के बीच की, इन्हीं दोनों के बीच की रेशियो कितनी है, टू इज टू वन। इसीलिए ये टू अपॉन थ्री हो रहा है, फोर नहीं होगा। वैसे इसका शेयर फोर ही बैठेगा, पर स्टूडेंट्स आपको यहाँ पर याद रखना है जिन दो के बीच में डिवाइड हो रहा है उन्हीं की रेशियो ली जाती है फिर। ठीक है, इसके शेयर को भूल जाओगे आप, आप टू बाई फोर नहीं कहोगे। क्वेश्चन ये अराइज होता है, बच्चे यहीं पर कंफ्यूज होते हैं, वो टू बाई फोर निकाल जाते हैं, तो वन बाई फोर तो देना ही नहीं है रविंदर को, तो वो दिक्कत करता है। तो वो आपको याद रखना है क्योंकि उसको ऑलरेडी गारंटी है सेवेंटी थाउजेंड प्रॉफिट की, तो वो लॉस क्यों शेयर करेगा। ठीक है, तो इसलिए टू बाई थ्री करोगे आप। सुनील को वन बाई थ्री करोगे, वन थर्ड कर दिया, दोनों का निकल गया और ये इनकी अकाउंट में ट्रीटमेंट हो गई। ठीक है, Profit and Loss Appropriation में नेट लॉस ऑलरेडी था, उसमें रविंदर का शेयर ऑफ प्रॉफिट ऐड हुआ, two lakh seventy nine thousand हुआ, two lakh seventy nine thousand यहाँ आया और दोनों का लॉस डिवाइड हो गया। ठीक है, तो ये इसकी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट थी। इस क्वेश्चन में जब लॉस हो तो लॉस वाले क्वेश्चन में आप इस तरीके से काम को करोगे। अब उन्होंने हमें बोला ही prepare Profit and Loss Appropriation account है, इसीलिए मैंने Profit and Loss Appropriation account ही बनाया है। ठीक है, क्योंकि जो बोला गया है वो ही मैं बनाऊंगा। अब वैसे अगर आप टेक्निकली सोचो तो जब फर्म को लॉस होता है तो Profit and Loss Appropriation बन ही नहीं सकता, क्योंकि ये Appropriation ऑफ प्रॉफिट है। बट यहाँ पर बोला गया है तो हमने उसी में वो ट्रीटमेंट की है। यहाँ पर हमने Appropriation ऑफ लॉस किया है, ना कि प्रॉफिट किया है। ठीक है, इसीलिए इसके लॉस में कहीं ना कहीं ये लिखा जाता है।
तो जो लॉस के क्वेश्चन में भी आपको गारंटी देनी पड़ेगी, चाहे फर्म लॉस में हो। तो मेरे हिसाब से अब आप ये भी समझ गए हैं कि अगर क्वेश्चन लॉस में आता है तो आप उसको कैसे ट्रीट करोगे। गारंटी पर चलते हैं और अपने गारंटी की जो ट्रीटमेंट है उसको और कम करते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो हमें बताता है कि अहमद, भीम और डैनियल तीन पार्टनर्स हैं। उन तीन पार्टनर्स की जो रेशो है, मतलब कि एक अप्रैल 2011 को उनके बैलेंस जो हैं वो 80, 60 और 40 हैं respectively. They share profit in the ratio five is to three is to two की रेशो में पार्टनर को एंटाइटल किया गया है पार्टनरशिप डीड के through interest on capital five percent. Salary Bhim को देनी है थ्री थाउजेंड पर मंथ, आपको एनुअल निकालनी है। कमीशन बारह हज़ार की है तो वो भी आपको कमीशन देनी है क्योंकि पार्टनरशिप डीड उस बात को कहता है। अहमद को अब क्योंकि गारंटी इसके बाद शुरू होती है तो पहले हम इतना क्वेश्चन पढ़ते हैं, गारंटी की ट्रीटमेंट को बाद में पढ़ेंगे। पहले इतने क्वेश्चन की हम ट्रीटमेंट देख लेते हैं। तो देखिए profit and loss appropriation account बनाते हैं हम। सबसे पहले नेट प्रॉफिट को शो करते हैं। नेट प्रॉफिट शो करने के बाद हमें क्या निकालना है, देखिए five percent interest on capital, eighty thousand पे फाइव परसेंट निकालोगे फोर थाउजेंड आएगा, सिक्सटी थाउजेंड पर निकालोगे थ्री थाउजेंड थ्री थाउजेंड आएगा, फोर्टी थाउजेंड पे निकालोगे टू थाउजेंड आएगा, टोटल नाइन थाउजेंड का आ गया। अब आपको भीम को थ्री थाउजेंड पर मंथ की सैलरी है, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया तो थर्टी सिक्स थाउजेंड की सैलरी देनी है, साथ ही साथ कमीशन देनी है डैनियल को बारह हज़ार। ये कमीशन जब आप दे दोगे तो इसके बाद का जो पोर्शन बचता है वो गारंटी का बचता है, तो गारंटी को पढ़ लेते हैं। अहमद को ये गारंटी दी गई है कि वो उसका, उसको ये गारंटी है कि उसका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल शामिल ना करूँ, मतलब कि ये चार हज़ार शामिल ना करूँ तो उसको कम से कम पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट मिलना चाहिए। भीम को ये गारंटी दी गई है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इंक्लूड कर लो, कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है उसका थ्री थाउजेंड, तो उसे कम से कम कितना प्रॉफिट मिलना चाहिए पचपन। तो इस पचपन में से अगर मैं ये थ्री थाउजेंड माइनस कर दूँ, क्योंकि ये तो मैं दे चुका हूँ ऑलरेडी उसको, तो अब उसकी गारंटी कितने की बची बावन की। तो आपको भीम की गारंटी को 55 की जगह 52 लेकर चलना है। रीज़न क्या है, interest on capital already given दे, दे दिया हमने, ठीक है। जो भी डेफिशिएंसी आएगी उसको जो बियर करने वाला पार्टनर है वो सिर्फ एक है, और वो कौन है, डैनियल। तो ये आपको याद रखना है कि डैनियल जो है वो गारंटी को बियर कर रहा है। कौन बियर कर रहा है, डैनियल, ठीक है। प्रॉफिट कितना है दो लाख सोलह हज़ार का, वो हम लिख ही चुके हैं। तो अब देखते हैं कि गारंटी की ट्रीटमेंट को कैसे किया जाएगा। शुरुआत हम करते हैं तो डिविजिबल प्रॉफिट दो लाख सिक्सटीन थाउजेंड था, उसमें से इन तीनों को प्लस किया फिफ्टी सेवन थाउजेंड आया। ये फिफ्टी सेवन थाउजेंड माइनस कर दिया तो हमारी फिगर निकल कर आई one lakh fifty nine thousand. अब ये one lakh fifty nine thousand जब मैं डिवाइड करूँगा तीनों में तो वो इस तरीके से डिवाइड होगा, सेवेंटी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड किसका शेयर आएगा, अहमद का।
ठीक है, तो अहमद का शेयर कितना आया? 79,500। कैसे निकाला? देखो ये रही 5 और डिवाइडेड बाय इसका टोटल कितना बैठा? फाइव बाई टेन, कितना निकल के आया? 79,500। अहमद को गारंटी कितने की दे रखी है हम लोगों ने कि कम से कम कितना देना है? 25। तो आप फिगर को देखोगे 25 से ऊपर है, तो यहाँ इसकी गारंटी की ट्रीटमेंट कुछ नहीं होगी क्योंकि वो ऑलरेडी उससे ज़्यादा ले रहा है। भीम पर आते हैं। भीम का शेयर देखो 1,59,000 बचा हुआ है, थ्री बाई टेन उसका शेयर है, निकाला तो कितना निकला? 47,700। आप ये पाओगे कि ये उस फिगर से कम है जितने की उसको गारंटी दी है। गारंटी कितने की दे रखी है? 55 नहीं, कितने की? 55 में से 3 माइनस करो, ठीक है, क्योंकि उसको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मैं दे चुका हूँ। तो 52 की गारंटी दी हुई है और है कितने का इस समय उसका प्रॉफिट? 47,700। तो इसको डैनियल को पैसे देने पड़ेंगे। कितने देने पड़ेंगे? 52 बनाना है उसको, तो 52 बनाने के लिए हमें 4,300 रुपये की ज़रूरत है। तो ये 4,300 रुपये मैं डैनियल से ले लूँगा। डैनियल का शेयर जो निकल के आता है ये <clears throat> 31,800, ये कैसे निकला? टू बाई टेन निकाल कर। कैसे निकला है ये? देखिए ये फिगर जो निकल के आई है, ये वाली इसकी, ये निकल के आई है जब मैंने टू बाई टेन किया। किसका किसका किया टू बाई टेन? किस फिगर का किया? इस फिगर का, मतलब कि 1,59,000 का। ठीक है, तो 1,59,000 का जब मैं टू बाई टेन करता हूँ तो 31,800 आते हैं और ये 4,300 की गारंटी मैंने जो कम पड़ रही थी भीम को वो दे दिए, तो वो माइनस हो गए। तो अब उसका प्रॉफिट कितना बचा? 27,500। ठीक है, तो ये इसकी अब प्रेजेंटेशन है। इस तरीके से मैं इसको अकाउंट में शो कर दूंगा। तो ये भी गारंटी का क्वेश्चन हो गया। यहाँ पर आपने देखा कि अहमद को गारंटी तो दी गई थी पर अहमद का शेयर ज़्यादा था तो इसलिए उसको कोई पेमेंट नहीं करनी पड़ी, पर भीम को क्योंकि कम बैठ रही थी, साथ ही साथ ये भी देखा हमने कि 55,000 था, इसमें इंक्लूड कर रहा था इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, तो वो 3,000 मैंने माइनस कर दिए, कितना निकला? बावन, बावन की गारंटी थी उसकी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, अपने इस टॉपिक को 6 नंबर को और कंफर्म करते हैं। क्वेश्चन आया कि राधा, मैरी और फातिमा तीन पार्टनर्स हैं, 5 4 1 की रेशियो में वो शेयर को डिवाइड करते हैं। फातिमा को गारंटी दी गई है, थर्ड पार्टनर को गारंटी दी गई है शेयर ऑफ प्रॉफिट में कि उसको कम से कम जो प्रॉफिट मिलना है वो 5,000 का प्रॉफिट मिलना है। ठीक है, देखो कम की गारंटी है, क्यों? उसका शेयर भी तुम देखोगे तो वन बाई टेन है, छोटा ही पार्ट है।
प्रॉफिट कितना है? पैंतीस हज़ार। जो भी कमी रह जाएगी फातिमा को देने में वो कौन बियर करेंगे? राधा और मैरी दोनों करेंगे। किस रेशो में करेंगे? थ्री टू टू की रेशो में। ये क्वेश्चन मैंने क्यों लिया फिर? ये तो एक जैसा क्वेश्चन है, इससे पहले क्वेश्चन भी ऐसा आप कर चुके हो। इस क्वेश्चन में आपसे क्या जो स्पेशल पूछा गया है वो पूछा गया है कि जर्नल एंट्री पास करो। इस क्वेश्चन में आपको क्या नहीं करना, अकाउंट नहीं बनाना। तो इस क्वेश्चन को लेने का जो पर्पस है वो सिर्फ यही है कि क्वेश्चन हमें जर्नल एंट्री करने को कह रहा है। ठीक है, तो अब देखते हैं जर्नल एंट्री कैसे होगी। शुरुआत करते हैं। जर्नल का फॉर्मेट बनाया। पहली एंट्री प्रॉफिट जो है ये पैंतीस हज़ार का, इस पैंतीस हज़ार के प्रॉफिट को Profit & Loss Appropriation में ट्रांसफ़र करने की एंट्री हो गई। Profit & Loss account debit to Profit & Loss Appropriation account. अब आगे की जर्नल एंट्री करने से पहले हम गारंटी की ट्रीटमेंट को देख लेते हैं। तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट किया, डिविजिबल प्रॉफिट पैंतीस हज़ार है, किन तीन पार्टनर्स में डिवाइड होना है? वो राधा, मैरी और फातिमा में। किस रेशो में डिवाइड होना है? फाइव, फोर और वन में। ठीक है, आपको याद रहेगा क्या कर रहे हैं हम। अब डिवाइड कर दिया वो प्रॉफिट पैंतीस हज़ार का, फाइव बाई टेन करा तो सत्रह हज़ार पाँच सौ, फोर बाई टेन किया तो चौदह हज़ार और वन बाई टेन किया तो पैंतीस सौ। गारंटी कितने की दे रखी है आपने? फर्म ने उसको कितने की गारंटी दे रखी है? फाइव थाउजेंड की, तो कम है, तो गारंटी का प्रॉफिट उसमें ऐड होना चाहिए। गारंटी किसने दी है? गारंटी किसको मिली है? फातिमा को। कितने प्रॉफिट की? पाँच हज़ार की। कितनी कमी है पाँच हज़ार और पैंतीस सौ में? पंद्रह सौ। वो पंद्रह सौ उसको दे दिए हमने। कौन दे रहा है? दोनों पार्टनर्स दे रहे हैं। कौन कौन दोनों पार्टनर्स? राधा और मैरी। किस रेशो में? थ्री टू टू। तो थ्री बाय फाइव किया किसका? फिफ्टीन हंड्रेड का। ठीक है, कैसे निकाली हैं ये फिगरें? ये फिगर्स जो निकली हैं राधा के लिए जो निकली है वो ऐसे निकली है कि जो पंद्रह सौ फातिमा को दिए जा रहे हैं वो हम थ्री अपॉन फाइव करके निकाल रहे हैं, और जो मैरी को, मैरी का जो शेयर निकल रहा है ये वाला, ये जो निकल रहा है ये निकल रहा है जितने की फातिमा की गारंटी है उसको आप मल्टीप्लाई करोगे टू बाय फाइव से। टू बाय फाइव क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर उसका शेयर कितना है टू और इसका कितना है थ्री, तो थ्री बाय फाइव, तो इसलिए नाइन हंड्रेड और सेवन सिक्स हंड्रेड की फिगर आ रही है। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया कि ये फिगर्स कैसे निकली।
अब आगे इनका जो बचता है वो प्रॉफिट बचता है, वो ये निकल कर आ गया। आपको सत्रह हज़ार पाँच सौ में से नौ सौ माइनस करने थे, चौदह हज़ार में से छः सौ माइनस करने थे, उसकी गारंटी के बाद उसका प्रॉफिट कितना निकलता है, पाँच हज़ार। एंट्री पास कर दो, तीनों पार्टनर्स को वो दे दो, Profit & Loss Appropriation को डेबिट कर दो पैंतीस हज़ार से, और तीनों पार्टनर्स के जो अमाउंट आपने निकाले हैं उससे उन तीनों पार्टनर्स को क्रेडिट कर दो, क्वेश्चन हो गया। ठीक है, तो ये जर्नल एंट्री था, तो इतना डिफिकल्ट नहीं था, पर क्या अलग था इसलिए इस क्वेश्चन को लेकर मैंने आपको समझाया कि जर्नल एंट्री आए तो आप कैसे करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, और ये नेक्स्ट क्वेश्चन एट marks वाला है जो दो तीन साल पहले एट marks में आया था, तो इसको थोड़ा आप डीपली समझेंगे, इसमें ज़्यादा काम है। क्वेश्चन ये था कि मोली, भोली, भोला और राज तीन पार्टनर थे, थ्री थ्री फोर की रेशियो थी, पार्टनरशिप डीड कहती है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दो पाँच परसेंट से, ड्राइंग चार्ज करो बारह परसेंट से, पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन लोन भी देना है छः परसेंट, ये Profit & Loss Appropriation में नहीं आएगा, याद है आपको क्यों? क्योंकि ये क्या है, charge on profit. Molly was allowed an annual, annual salary of rupees four thousand, क्योंकि एनुअल है तो मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। भोला को अलाउ किया गया है दस percent net profit, commission of दस percent net profit as shown by Profit & Loss account. तो भोला को कमीशन देनी है दस परसेंट नेट प्रॉफिट पर, जो Profit & Loss account दिखा रहा है उसमें ये interest on partner loan minus होगा, इसको याद रखना है बस। राज को गारंटी दी गई है, देखिए इसमें सब कुछ आ गया, सैलरी भी आ गई, कमीशन भी आ गई और फिर गारंटी भी आ गई कि एक लाख पचास हज़ार आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। अब इनकी जो कैपिटल है वो फिक्स है, पाँच लाख, आठ लाख और चार लाख। और एक अप्रैल दो हज़ार सोलह को भोला ने डेट फिर याद रखनी है, एक लाख का लोन दिया है साल के शुरू में, तो पूरे साल का इंटरेस्ट निकलेगा। एक लाख का छः परसेंट निकालोगे तो छः हज़ार, तो वो छः हज़ार आपको याद रखने हैं। प्रॉफिट जब साल ख़त्म हुआ तो कितना निकला, तीन लाख छः हज़ार। तो इस तीन लाख छः हज़ार में से ये जो इंटरेस्ट ऑन लोन का अमाउंट है छः हज़ार, ये माइनस कर कर आप लिखोगे उतना प्रॉफिट होगा। Profit & Loss Appropriation account भी बनाना है हमें, साथ ही साथ हमें करंट अकाउंट भी बनाना है, क्योंकि कैपिटल क्या है, फिक्स है। देखो लिखा है ना फिक्स कैपिटल, इसलिए अब हमें क्या बनाना पड़ेगा, करंट, करंट अकाउंट। ड्राइंग का रह गया बस, ड्राइंग में बता दिया उन्होंने। तो भोला जो है ड्राइंग की भी देखो ये पूरा एक तरीके से लगभग लगभग पूरा चैप्टर कवर कर रहा है ये अकेला क्वेश्चन, इसीलिए ये आठ marks का आया था। ड्राइंग में उन्होंने वो तीन केसेस डाल दिए ड्राइंग के जो हम एवरेज पीरियड मेथड में लेते थे। भोला जो विड्रॉ कर रहा है वो five thousand at the end of each month कर रहा है। मौली जो विड्रॉ कर रही है वो ten thousand at the end of each quarter कर रही है। राज जो विड्रॉ कर रहा है वो forty thousand at the end of each half year कर रहा है। तो ड्राइंग की कैलकुलेशन भी इसमें एक काम है। शुरुआत करते हैं, लंबा क्वेश्चन है। Profit & Loss Appropriation account का फॉर्मेट बनाया।
पार्टनर करंट अकाउंट का फॉर्मेट बनाया। शुरुआत इंटरेस्ट ऑन कैपिटल से ही करते हैं। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल शो कर दिया। कैसे निकाला? पाँच परसेंट। किसका निकाला? हाँ, किसका निकाला? देखो ये रही कैपिटल पाँच लाख, पाँच लाख का पाँच परसेंट निकाल दिया, पच्चीस हज़ार आ गया। आठ लाख का पाँच परसेंट निकाल दिया, चालीस हज़ार आ गया। साथ ही साथ अब आप जो निकालोगे वो चार लाख का पाँच परसेंट निकालोगे, बीस हज़ार। टोटल जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना हो गया? पिचासी हज़ार। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की ट्रीटमेंट हो गई। उस इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को आप लोग यहाँ भी दिखा दो, पार्टनर करंट अकाउंट में भी क्रेडिट साइड में दिखा दिया हमने बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पच्चीस, चालीस और बीस, यहाँ से यहाँ पर शिफ्ट हो गया। ठीक है, नेक्स्ट पर चलते हैं। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की कैलकुलेशन करनी है तो वो थोड़ा आपको समझना पड़ेगा, यहाँ थोड़ा आप ध्यान लगाना। देखो सबसे पहले जो शुरुआत हम करते हैं वो मोली से करते हैं। मोली ही पहला पार्टनर है मेरा, तो मोली यहाँ पर है। मोली ने विड्रॉ किया है ten thousand at the end of each quarter. Quarter का मतलब चार बार विड्रॉ कर रही होगी ना, क्वार्टर चार होते हैं ना, हर तीन महीने का एक क्वार्टर होता है, तो इसलिए हमने यहाँ पे चार से मल्टीप्लाई किया है और चार से मल्टीप्लाई करने के बाद उसको हमने शो कर दिया है, कितना आ गया? फोर्टी थाउजेंड। आगे देखिए, अब अगर हम आगे देखें तो अब हमें क्या कैलकुलेट करना है? Interest on drawing. Interest on drawing calculate करने के लिए हमें सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि एवरेज पीरियड कैसे निकाल। तो एवरेज पीरियड का फॉर कि मंथ लेफ्ट आफ्टर ड्राइंग, तो पहली drawing at the each quarter हुआ है ना, तो पहला क्वार्टर कब एंड होगा? अप्रैल, मई, जून, जून में क्लोज होगा। तीन महीने बीत चुके तो बचे कितने? नौ, तो ये आ गए वो नौ। ठीक है, अब मुझे क्या देखना है? Month left at the end of last quarter. Last quarter कब एंड होगा? लास्ट क्वार्टर कौन सा होता है? जनवरी, फरवरी और मार्च। मार्च पर एंड हो रहा है और मार्च के एंड में ही मैं निकाल रहा हूँ, तो इसीलिए क्या लिया जा रहा है? जीरो। ठीक है, तो nine plus zero divided by average निकालनी है टू, तो कितना निकल के आया? साढ़े चार। ये एवरेज पीरियड है मेरा। इस एवरेज पीरियड को निकालना समझना था, तो एवरेज पीरियड का एक ही फार्मूला होता है, month left after first drawing and month left after last drawing, दोनों को प्लस करो और टू से डिवाइड कर दो। तो इस बेस पर जब हम प्रॉफिट क्या कहते हैं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग निकालेंगे किस रेट से, देखिए रेट कितनी दी हुई है ट्वेल्व परसेंट, तो ट्वेल्व परसेंट की रेट से जब मैं इसको निकालूंगा तो ये अमाउंट निकल कर आएगा फोर्टी एट थाउजेंड और forty eight hundred, forty eight hundred इसका आ गया। अब ऐसे ही हम भोला पर चलते हैं।
ये तो ट्वेल्व परसेंट आया था क्योंकि साढ़े चार महीने एवरेज पीरियड भी था तो उससे मल्टीप्लाई किया, ट्वेल्व से डिवाइड किया तो कितना निकल कर आ गया मेरा? एटीन हंड्रेड। तो ये हमारा क्या आ गया इसका? मौली का इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। ऐसे ही हम भोला का निकालेंगे। भोला के में आप देखोगे तो भोला को बता रखा है कि ये फाइव थाउज़ेंड की ड्राइंग कर रहा है और कैसे कर रहा है? At the end of each month, बारह बार ड्राइंग की है इसने। तो यहाँ पर इसीलिए हम मल्टीप्लाई भी किससे कर रहे हैं? बारह से। <clears throat> बारह से पाँच को मल्टीप्लाई करा तो कितना आया अमाउंट? साठ हज़ार। ये उसकी टोटल ड्राइंग है। फिर वही एवरेज पीरियड निकालते हैं सबसे पहले। अब month left after first drawing, तो क्योंकि at the end of each month है तो पहला मंथ बीत चुका, ग्यारह बचे, इसलिए ग्यारह आया। और जब लास्ट वाली करेगा तो वो भी मार्च के एंड में करेगा, तो इसलिए वहाँ पर भी जीरो आया। तो ग्यारह प्लस जीरो बाई टू कितना हो गया? फाइव पॉइंट फाइव। तो ये मंथ है। अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग पहले साठ हज़ार का बारह परसेंट निकालता हूँ जो बहत्तर सौ निकलता है। फिर जो एवरेज पीरियड है उससे मल्टीप्लाई कर कर ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे तो तैंतीस सौ रुपये की उसकी हमारी क्या आ जाएगी? <clears throat> इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। अब हम राज का निकालते हैं। राज के में आपको ये याद रखना है कि राज के में आपको ये याद रखना है कि Raj at the end of each half year निकाल रहा है, तो ये यहाँ गलत लिखा हुआ है, ये आपको दो समझ है क्योंकि छः महीने में एक बार ड्राइंग कर रहा है तो दो बार ही निकालेगा ना, तो चालीस हज़ार इंटू टू कितना हो गया अमाउंट? अस्सी हज़ार। ठीक है, तो इसको आपको टू पढ़ना है, आ, चार नहीं पढ़ना, बस ये आपको याद रखना है कि वो चार नहीं है, वो कितना है? दो है। ठीक है, ये कितना है? टू। तो टू को मल्टीप्लाई किया तो एट्टी थाउजेंड आया। अब वही एवरेज पीरियड यहाँ पर भी मुझे निकालना है, तो एवरेज पीरियड निकालने का यहाँ पर भी वही तरीका है कि क्योंकि ये at the end of each half year है, हाफ छः महीने बीत जाने के बाद पहली ड्राइंग करूँगा तो छः महीने बचे, छः महीने आ गए। दूसरी में अगर हम देखें तो फिर वो छः महीने बात करूँगा तो जीरो बचेगी वहाँ पे, तो जीरो आ गया वहाँ पर, और सिक्स प्लस जीरो किया और डिवाइडेड बाय टू किया तो कितने महीने निकले एवरेज? थ्री, तो थ्री मंथ हो गया। अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग अस्सी हज़ार का अमाउंट है ये वाला, इस अस्सी हज़ार को ट्वेल्व परसेंट निकाला तो कितना निकला? नाइन्टी सिक्स हंड्रेड। अब इसको थ्री बाई ट्वेल्व कर दूंगा क्योंकि एवरेज पीरियड इतना है, तो वो कितना निकल कर आ जाएगा? चौबीस सौ रुपये। तो यहाँ आपको इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को भी याद रखना था, क्वार्टर वाला भी था, मंथ वाला भी था और सिक्स ईयर वाला भी था। इस बेस पर हमने ये अमाउंट निकाल ली है।
अब सिर्फ हमें इनको शो करना रह गया है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को। तो पहले हमने ड्राइंग शो कर दी तीनों की, चालीस हज़ार, साठ हज़ार और अस्सी हज़ार, ठीक है। और फिर इनका इंटरेस्ट शो कर दिया eighteen hundred, thirty three hundred और ट्वेंटी फोर हंड्रेड। इसी को हमने अपने profit and loss appropriation account में भी शो कर दिया, ठीक है। और उसका टोटल कर कर बाहर लिख दिया। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हो गया, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो गया, इंटरेस्ट ऑन लोन भी हो चुका है, क्योंकि देखिए यहाँ पर मैंने वो छः हज़ार माइनस कर दिए हैं, ठीक है। तो इसलिए कितना बचा, थ्री लाख। तो ये तीनों एडजस्टमेंट हो गई। अब क्या रह गया, चार हज़ार जो मौली को सैलरी देनी है वो रह गई, एनुअल है। भोला को टेन परसेंट कमीशन देनी है, बाद में निकलेगी, निकल जाएगी अभी, ठीक है, क्योंकि Profit & Loss Account के बैलेंस पर निकालनी है, तो वो मेरे पास ऑलरेडी है, कितना है, थ्री लाख। तो इस थ्री लाख का दस परसेंट उसकी कमीशन हो जाएगी तीस हज़ार। तो अब हम सैलरी और कमीशन को दिखा देते हैं। मौली की सैलरी चार हज़ार बैठती है और भोला की कमीशन तीस हज़ार किस अमाउंट की आई है, तीन लाख की, क्योंकि यही बोला गया है आपको, ठीक है। तो अब हमने मौली को सैलरी दे दी, भोला को कमीशन दे दी। अब सिर्फ राज की गारंटी रह गई है। तो गारंटी तो जब निकलेगी जब मैं इस क्वेश्चन को यहाँ से आगे सॉल्व कर लूँगा। तो गारंटी देखते हैं। अब ये हमने जो दो चीज़ें यहाँ पर आई थी चार हज़ार और तीस हज़ार, ये यहाँ पर भी शो कर दी। और अब हम गारंटी देखते हैं। देखिए डिविजुअल प्रॉफिट ये रहा तीन लाख सात हज़ार, ठीक है। कैसे आया, तीन लाख में सात हज़ार पाँच सौ प्लस कर कर। अब तीन लाख सात हज़ार पाँच सौ में ये जो टोटल अमाउंट है ये तीनों का, इसको प्लस किया जो बैठा एक लाख उन्नीस हज़ार, इस एक लाख उन्नीस हज़ार को इसमें से माइनस कर दिया तो अब मेरे पास जो डिविजुअल प्रॉफिट आया वो एक लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ आया, ठीक है। अब राज को जो गारंटी दी गई है फर्म द्वारा, वो आप देखोगे तो कितने की है, एक लाख पचास हज़ार। तो ये रही उसकी एक लाख पचास हज़ार की गारंटी। पर अगर इस एक लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ को मैं राज का शेयर देखो कितना है, थ्री, थ्री और फोर, तो फोर बाय टेन है। फोर बाय टेन अगर एक लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ का निकालता हूँ तो वो निकल कर आता है पिछहत्तर हज़ार चार सौ, ठीक है। और गारंटी कितने की दी हुई है, एक लाख पचास हज़ार। तो कमी कितने की रह रही है, चौहत्तर हज़ार छः सौ। ये इसमें प्लस हो जाएगा और राज का शेयर जो है वो पूरा एक लाख पचास हज़ार हम कर देंगे। अब जो ये गारंटी है ये कैसे बॉन्ड करनी है, फर्म को। राज को जो गारंटी दी गई है उसमें यहाँ कहीं आप देखोगे तो इस क्वेश्चन में कहीं पर भी रेशो नहीं बताई। इस क्वेश्चन का एक और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट था वो ये था कि किसी ने बताया ही नहीं कि वो डेफिशिएंसी कैसे बियर करेंगे। तो जब क्वेश्चन में ऐसा नहीं बताया हो तो आप जो उनकी ओल्ड रेशो है उसी को मान लोगे और उसी रेशो में ये दोनों डेफिशिएंसी बॉन्ड करेंगे, मतलब कि बराबर बराबर। तो इसीलिए मौली और भोला दोनों ही इस चौहत्तर हज़ार छः सौ को आधा आधा बियर करेंगे, मतलब कि सैंतीस हज़ार तीन सौ, सैंतीस हज़ार तीन सौ दोनों बियर करेंगे। इनके दोनों के शेयर ऑफ प्रॉफिट भी कितने आते हैं, छप्पन हज़ार पाँच सौ पचास। कैसे निकला, थ्री बाई टेन किसका, एक लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ का। ठीक है, तो ये आपको समझना है कि इनके जो शेयर्स आए हैं वो इसी तरीके से आए हैं कि एक लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ का जो प्रॉफिट बचा हुआ था मेरा, इस एक लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ को अगर मैं थ्री बाई टेन करूँ तो वो ये निकल कर आता है छप्पन हज़ार पाँच सौ पचास। ये इनका प्रॉफिट था और बाकी जो इन्होंने दे रखी थी वो गारंटी दे रखी थी, उस गारंटी का शेयर इसमें इसके माइनस हो गया सैंतीस हज़ार तीन सौ, तो इनका प्रॉफिट कितना बचा उन्नीस हज़ार दो सौ पचास। ये उन्नीस हज़ार दो सौ पचास अब इनको मिल जाएगा। तो ये इस क्वेश्चन में गारंटी लास्ट में रह गई थी तो गारंटी करनी थी, लंबा क्वेश्चन होता जा रहा था। तो ये हो गया इनका प्रॉफिट को डिवाइड करने का तरीका। और अब इस प्रॉफिट को हम कहाँ दिखा देंगे, अपने profit and loss appropriation account में टोटल करेंगे और टोटल करने के बाद अब हम अपना क्या निकाल लेंगे, बैलेंसेस। इस तरीके से हमारा करंट अकाउंट भी पूरा होता है और इतना काम करने के आठ नंबर थे। तो आप मानोगे कि इस चैप्टर का जो सबसे डिफ़िकल्ट क्वेश्चन था वो आ, दो तीन साल पहले पूछा गया था और आठ नंबर में पूछा गया था। पर अगर इस क्वेश्चन को आप बार बार रिपीट कर कर video को देखोगे तो आप समझ जाओगे कि कैसे कैसे हमने ट्रीट किया और इस एक क्वेश्चन के थ्रू आप इस पूरे चैप्टर को समझ सकते हो। तो video को देख तो देखते रहिए एंड तक, अभी भी कुछ एक दो क्वेश्चन बचे हुए हैं उनको और देख लेते हैं। जितना आप video को देखोगे बार बार आपको ये टॉपिक क्लियर होता चला जाएगा और मैं गारंटी देता हूँ कि आपके छः नंबर पक्के हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ए बी सी दो पार्टनर्स हैं, तीन पार्टनर्स हैं, उनकी जो कैपिटल है वो साठ हज़ार, साठ हज़ार और अस्सी हज़ार है। करंट अकाउंट में जो बैलेंस है दस, पाँच और दो हज़ार है। According to partnership deed the partner were entitled to an interest on capital of the at the rate of five percent. C being the working partner उसको सैलरी दी जा रही है सिक्स थाउजेंड पर एनम की। तो अभी तक तो क्वेश्चन सिंपल है, कुछ भी नहीं है, एक इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है पाँच परसेंट आपको, ठीक है, और दूसरा सैलरी देनी है, बाकी जो है वो प्रॉफिट डिवाइड करना है, ठीक है।
तो प्रॉफिट को डिवाइड करना देख लेंगे। अब प्रॉफिट को डिवाइड करने में ही उन्होंने क्लू दे रखा है। ये क्वेश्चन इसीलिए लिया गया कि प्रॉफिट एक साथ डिवाइड नहीं हो रहा, प्रॉफिट तीन हिस्सों में डिवाइड हो रहा है, तो उस तीन हिस्सों को ही समझना है। टोटल प्रॉफिट जो फर्म के पास है वो एक लाख छप्पन हज़ार का है। तो क्वेश्चन को शुरू करते हैं, देखते हैं कि इस केस में Profit & Loss Appropriation कैसे बनेगा। क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं है, सिर्फ आपको ये डिविजल जो तीन डिवाइड, डिवाइड करने के वे बता रखे हैं क्वेश्चन में, बस इनको समझना है। देखिए Profit & Loss Appropriation का फॉर्मेट बनाया, प्रॉफिट डाल दिया। अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है साठ, साठ और अस्सी के हिसाब से, तो वो दे दिया तीन हज़ार, तीन हज़ार और चार हज़ार। ठीक है, अब इसमें आप सिर्फ एक बात याद रखना, इन्होंने करंट अकाउंट तो बनवा रखा है, तो उस हिसाब से सोचा जाए तो इनकी कैपिटल क्या होनी चाहिए, फिक्स होनी चाहिए। तो यहाँ पर फिर आपको करंट अकाउंट नहीं लिखना पड़ेगा, क्या लिखोगे, और कैपिटल अकाउंट नहीं लिखना होगा, क्या लिखना होगा, करंट अकाउंट। तो बस ये एक करेक्शन है जो आपको याद रखनी है। ये मुझसे टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, तो इसको आपको याद रखना है कि यहाँ पर आप कैपिटल अकाउंट नहीं लिखोगे, कैपिटल अकाउंट की जगह यहाँ पर आपको क्या लिखना पड़ेगा, करंट अकाउंट। ठीक है, तो एक ये मिस्टेक आप करेक्ट कर लेना जब आप क्वेश्चन को करो, क्योंकि फिक्स्ड है कैपिटल अकाउंट, इसलिए हम कहाँ डालेंगे, interest on capital current account में। ठीक है, तो ये कैपिटल नहीं है, इसको आपको समझना है तीनों में, ये करंट अकाउंट है। ठीक है, यहाँ पर आपको ये करंट अकाउंट लिखना है। नेक्स्ट जो आपको देना है वो देना है सैलरी देनी है। किसको देनी है वो सैलरी, सी को। सी एक वर्किंग पार्टनर है, तो सी को हमने सैलरी दे दी, तो सी की सैलरी देख लेते हैं। अब ये छः हज़ार सी को सैलरी दे दी। तो अब जो हमारे पास बचा वो क्या बचा, रिमेनिंग प्रॉफिट बचा, जिसको हमको डिवाइड करना होगा। ठीक है, यहाँ आपको करंट अकाउंट लिखना है। ठीक है, तो अब हम प्रॉफिट को डिवाइड करने के लिए आप देखोगे तो एक लाख छप्पन हज़ार में से सोलह हज़ार माइनस करते हो तो आपके पास जो प्रॉफिट बचता है वो एक लाख चालीस हज़ार बचता है। अब उस एक लाख चालीस हज़ार को डिवाइड कैसे करना है, उसके लिए हमने एक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट की टेबल बनाई। टेबल में हमें सबसे पहले बोला गया कि जो पहले बीस हज़ार हैं उसको आप जो है कैपिटल रेशो में बांटो। कैपिटल रेशो कितनी है, साठ, साठ और अस्सी, तो छः छः आठ या तीन तीन दो। ठीक है, छः छः और आठ। ठीक है, अब जब आप छः छः आठ करोगे, छः छः आठ करोगे, देखो ये रेशो बनती है अगर आप कैपिटल रेशो निकालते हो जीरो हटाकर।
अब अगर इसी ये तीनों ही संख्या दो से डिवाइड हो जाती हैं तो जब हम इनको दो से डिवाइड करते हैं तो हमारी जो रेशियो निकल कर आती है वो थ्री थ्री और फोर निकल कर आती है। तो जो पहले बट, बट डिवाइड होने हैं वो थ्री थ्री फोर में इसलिए मैंने किए हैं, ठीक है। तो पहले बीस हज़ार को थ्री थ्री फोर की रेशियो में डिवाइड कर दिया, छः हज़ार छः हज़ार और आठ हज़ार, ठीक है। नेक्स्ट बोला, नेक्स्ट जो थर्टी थाउजेंड आपको बांटना है वो फाइव थ्री टू की रेशियो में बांटना है। तो फाइव थ्री टू की रेशियो में हमने थर्टी थाउजेंड को डिवाइड कर दिया, fifteen thousand, nine thousand, six thousand. अब देखो कितना बढ़ चुका है अब तक, एक, एक पचास हज़ार कितने में से, एक लाख चालीस हज़ार। टोटल प्रॉफिट हमारे पास कितना बचा था इन दो चीज़ों को देने के, एक लाख बीस हज़ार। अब इस एक हज़ार में से हम पचास हज़ार बांट, पचास हज़ार हमने बांट, ठीक है, हमने पचास हज़ार बांट दी, हमारे पास प्रॉफिट कितना, अब इस नब्बे बोला गया है, देखेंगे उसने कहा कि जो इक्वली बांटो तो इक्वली बांटा जाएगा। इक्वली का मतलब है तो तीस और तीस हज़ार प्रॉफिट बट गया हज़ार, तो इसका शेयर आ गया, इसका किया तो इसका पैंतालीस आ गया तो चालीस आ गया। इस तरीके से हमने पूरे प्रॉफिट को डिवाइड किया और अब उसको शो कर देते हैं। तो ये इस तरीके से शो हो गया, इक्यावन हज़ार, पैंतालीस हज़ार और चौवालीस हज़ार। तो इसी के साथ हमारा क्वेश्चन ये पूरा होता है। जितने भी टाइप बन सकते थे Profit & Loss Appropriation में, जो भी आ सकता है, ये सारे क्वेश्चन जो हैं बोर्ड के हैं, तो जो बन सकता था इसमें मैंने डाल दिया। छः नंबर के भी बता दिए आपको, आठ नंबर के भी बता दिए। जितने question Profit & Loss question में से बनते थे, Appropriation में से बनते थे, वो आपको करा दिए। मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर आप इस video को अच्छी तरह से समझ लेंगे तो आपके ये नंबर पूरे कंफर्म हो जाएंगे। बस आप ऐसे ही मेरी video देखते रहिए, मेरे channel को subscribe कीजिए, आप अपने नंबर कंफर्म कर, मेरी नेक्स्ट जो आएगी वहाँ से भी आएंगे, तो video है वहाँ से वो कंफर्म चार आते हैं, तो वहाँ से आप चार नंबर कंफर्म हो जाएंगे। channel को subscribe कीजिए, अभी तक अगर आपने नहीं किया है तो bell icon को प्रेस कीजिए जिससे आपके पास video पहुंचती रहे, और मेरी video को ऐसे ही देखते रहिए। धन्यवाद। साथ ही साथ एक चीज़ और आपको बतानी है कि मैं डिस्क्रिप्शन में अपनी जितनी भी वीडियोस हैं उनके सारों के लिंक दे देता हूँ, तो जब आप डिस्क्रिप्शन को पढ़ेंगे तो आपको उसमें मेरे सारी video के playlist के लिंक मिल जाएंगे। तो आप अगर सर्च नहीं कर पा रहे तो सिर्फ आप मेरे डिस्क्रिप्शन में।